दोस्तों, अभी तक आप लोगों के लिए इंडियन रेलवे में हर काम के लिए अलग अलग नंबर होते थे। जैसे कि सुरक्षा के लिए 182 का यूज होता था, रेल enquiry के लिए 139 का यूज होता था, train में कोई समस्या होती थी उसके लिए 138 का यूज होता था। तो दोस्तों, इसको ध्यान रखते हुए अब रेलवे ने आप सभी लोगों के लिए एक अप्रैल से एक ही नंबर स्टार्ट करने जा रहा है। दोस्तों, अब आप एक ही नंबर डायल करके उसमें ऑप्शन मिलेंगे आपको, जैसे कि मोबाइल में होता था एक नंबर डालिए तो आपको बैलेंस मिलेगा, दो नंबर डालिए तो आपको वैलिडिटी की जानकारी मिलेगी, तीन नंबर तो डेटा से संबंधित जानकारी। इसी तरह अब आपको रेलवे में भी आपको एक नंबर मिलेगा, आप उसी के में ऑप्शन होगा तो आप वो ऑप्शन डाल करके अलग-अलग आप जानकारी ले सकते हैं। या कोई सुरक्षा संबंधी प्रॉब्लम है तो उसके लिए अलग नंबर होगा, और आपको कोई सफाई करवाना है अपने कोच में उसके लिए अलग नंबर होगा। तो दोस्तों, इसके विषय में मेन मेन आपको पूरी जानकारी दूंगा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। ये आपको अगर train में सफ़र करते हैं तो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, अभी तक इंडियन रेलवे में हर काम के लिए अलग-अलग नंबर होते थे, जैसे कि सुरक्षा संबंधी सहायता के लिए 182, train से कोई भी जानकारी लेना हो train से संबंधित तो 139, train में कोई समस्या होती है तो उसके लिए 138। लेकिन पहले अप्रैल से रेलवे में केवल एक ही नंबर चालू रहेगा, वो नंबर है 139। इसके अलावा बाकी जो नंबर थे वो सारे बंद कर दिए जाएंगे दोस्तों। लेकिन इसके लिए आपको 139 डायल करने के बाद 1 से लेकर 9 तक के आपको ऑप्शन मिलेंगे। मान लीजिए अगर आपको train में यात्रा के दौरान इलाज की सुविधा चाहिए तो पहले आपको 139 डायल करना पड़ेगा। घंटी जाते ही एक डायल कर दें। कॉल सेंटर के अधिकारी को train number, coach number, seat number की जानकारी देकर इलाज कराने की सुविधा मांग सकते हैं। इस व्यवस्था के बाद कॉल सेंटर के कंप्यूटर के निर्देश को सुनने और उसका पालन करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस सिस्टम पर अंग्रेजी, हिंदी के अलावा 12 अन्य क्षेत्रीय भाषा सुनने और सूचना देने की जानकारी होगी। इसी नंबर पर रेलवे के भ्रष्टाचार की शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं। बाकी कौन-कौन से ऑप्शन पे दबाने पर कौन से आपको सेवाएं मिलेगी उसकी भी मैं जानकारी दे देता हूं। दोस्तों, 139 डायल करने के बाद आपको सुरक्षा और मेडिकल सहायता के लिए एक दबाना पड़ेगा। train से संबंधित कोई पूछताछ, पीएनआर, खाना, किराया, व्हीलचेयर के लिए 2 दबाना पड़ेगा। train में गंदगी है, सफाई के लिए, यात्रा के दौरान या अन्य समस्या के लिए आपको 4 दबाना पड़ेगा। रेल कर्मियों की भ्रष्टाचार के लिए आपको 5 दबाना पड़ेगा।
पार्सल व सामान संबंधी पूछताछ के लिए आपको छः दबाना पड़ेगा। तेजस भारत दर्शन पर्यटन स्पेशल train के लिए सात दबाना पड़ेगा। शिकायत पुस्तिका में दर्ज कराने के लिए आपको नौ दबाना पड़ेगा। कॉल सेंटर के अधिकारियों से बात करने या सहायता के लिए स्टार यानी कि स्टेरिस का आपको बटन दबाना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण नंबर है। अब ये आपकी जानकारी होना चाहिए, क्योंकि अगर आप train में सफ़र करते हैं तो आपको लिए कभी-कभी ये बहुत आवश्यक हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी एक महत्वपूर्ण जानकारी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों लाइक बटन पर अपना लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ।